इस हेलो बच्चो कैसे हैं आप अच्छे होंगे अब देखो क्या कहते हैं स्कूल का कोई प्रॉपर सिस्टेमेटिक तो नहीं बढ़ रहा और मुझे लगता भी नहीं कब से रियोपन होगा मतलब अभी सोचा नहीं जा सकता ना कुछ कहा जा सकता कि सिचूइशन ही कुछ ऐसे बनी हुई है तो वैल इस चीज़ को थोड़ा साइड रखते हैं यह बताते हैं फिलाल आप घर पे आज कल क्या कर रहे हैं पढ़ाई बिल बॉला कि सारी पढ़ता नहीं है सारी जब से स्कूल बंदू है तब से क्या कहता है और तब से क्या कहता है बस फोन पकड़ा दो थोड़ी दिर देखेगा बस पूरे दिन फोन चलाते रहते हैं गेम केलते रहेंगे कॉपी किताबी ने उठाते तो देखो बच्चो यह पिताबी आप से मरानी करेंगे बट लेकिन यह तब और अच्छा था है जब आप इसमें एक वर्ट्स और जोड़ देते हैं एक चीज और जोड़ देते हैं अपना डेली रूटीन में वह है क्या कहते हैं आपका स्टड़ी स्कूल क्लोज है आई नो वेरी वेल बट क्या कहते हैं अगर आप टाइमिंग ऐसा बना लेते हैं प्रॉपर देखो आप छोटे बच्चे हैं क्लास 6 कोई ज्यादा बड़े बच्चे तो होते नहीं है ना छोटे छोटे नन्नी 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 बच्चे होते हैं तो इसमें कोई वो भी नहीं है तो जितना हो सकता है उतना पड़ो बागी मस्ते करो खेलो टेलीविजन देखो इंटरनेट चलाओ निउस्पेपर पड़ो है ना यह सारी चीह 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 आदत दर डेवलप करो अपने अंदर वैल हमारा चैप्टर चली रहा था फाइबर ट ल二 विडियो थी हमारी उसे मैंने अपने डिस्क्रिफ्ष Santo वीडियो की डिस्क्रिफिशन मरी लिंक भी दिया था जिसमें यह चैप्टर पूरा था उस चैप्टर के एंड मेंता पूरा जैप्टर था ऊसमें असाइनमेंट भी अकसाइज भी वगरा थी सब आञु अगर एक को कमेंब कर सकते हो तो कमेंट करना है ना ты नो को सकता है मैं अंसने दूंधू उसका क्या कैता है अगर अगर आप पॉसिपल है आपका कमेंट करना तो और नहीं है तो onesie from page करते हैं कब तक जब स्कूल उपन नियुंगे तब गट करना उसके बार आप अपनी queries, doubt, problem जो भी है, एक notebook में अपने entry कर लेना, फिर में से push लेना, कोई problem नहीं है, सबका solution होगा, अभी नहीं होगा, तो आगे जब school open होगा, तब हो जाएगा, लेकिन solution सबका होगा, तो वैल, start करते हैं, थोड़ा सा ही है, हमारा जादा नहीं है, इससे पहले वाली वीडियो में हमने spinning process complete कर लिया था, उसके आगे ही है, कि yarn to fabric weaving and knitting, है न, weaving and knitting क्या है, वो देख लेते हैं, The yarn thus obtained is made into a fabric, usually by weaving and knitting, देखो, weaving and knitting, yarn जो है, जो हमने obtained किया है, fabric से, उसको हम usually कैसे, usually by कौन से process से use में लेते हैं, वो है weaving and knitting, बुनना वगेरा है न, कपड़े बुन देना अपस में, वो ही है, तो weaving process क्या है, The process of arranging two or more yarns together to make a fabric is called weaving, process of arranging, कौन से process, वो process, जिसमें दो या दो से जादा yarn को अगर आपस में, आप arrange करते हैं, साथ साथ, तो वो एक fabric बन जाता है, और इस process को या weaving process, बोलते हैं, okay, simple है, weaving is done on looms, as shown in figure, Weavings होती है, वो होती कैसा looms में होती है, अब looms क्या है, तो वो नीचे हमें नजर आ जाएंगे, दो तरीके के looms होते हैं, एक होता है hand loom, जो हाथों से चलता है, और एक होता है आपका electricity, यानि power hand loom, जो कैसे चलता है, electricity चलता है, यानि machine से चलता है, okay, तो weaving is done by looms, तो weaving किसे done होती है, किसी करी जाती है, वो करी जाती है, आपकी looms से, तो there are two types of looms, one is hand loom, जिससे हम हाथों से, अपने हाथों से जो काम करते हैं, वो hand loom में जाएगा, और next is power loom, या power operated looms, या electricity looms, है न, जिसमें हम machines का use करेंगे, और जो वो machine किस से run करेंगे, और operated हो, वही कह रहा है, weaving आप हातों से भी कर सकते हो, और power से भी, यानि electricity से भी कर सकते हो, then now knitting process क्या है students, the process of getting single yarn together to form a fabric is called knitting, single yarn, इसमें क्या क्या सकते हैं, आप एक single धागा होगा, जिसे आप क्या क्या सकते हैं, उसी एक ही process से करेंगे, देखो, जैसे हम घर पे sweater बुनते है और क्या कहते हैं, देखो, इसमें दिखा भी रहे हैं, देखो, यह sweater बना रहे हैं, और एक यह जो ladies है, वो भी एक क्या है, अपने आपस में, एक ही धागे से, एक ही धागा होता है, एक ही धागे से आपस में काम चलता रहता है, उसी process को बहते हैं, knitting, तो weaving और knitting दोनों का means हि इसमें बनना होता है, किसी चीज़ को बनते हैं, वही होता है, but the basic difference between them, क्या होगा, basic difference है, कि weaving तो सर हाथों से भी होती है, जिसमें दो या दो से जादा धागे आपस में बनते हैं, ओके, और वो आपके हाथों से भी होती है, और आपकी machine से भी होती है, but knitting में सिंगल धागा ह होगा, कैसा होगा, students, single धागा होगा, जिसे आप आपस में बनेंगे, और उसी process को बोला जाता है, knitting, it is mostly used for woolen beer, जादर आप sweater वगएरा, ये सरतियों के time में इसका use करते हैं, हातों से हम, this is mostly done manually and sometimes using machines, जादर तो manually हैं ये हातों से होता है, but लेकिन कभी-कभी है कि machines से हो जाए है ना, बड़ी-बड़ी companies, machine का use करती है, जब sweater वगएरा बनाती है, इस chapter के अंदर इतना ही है, और कुछ है नहीं दोगए, यहाँ ये chapter end हो गया है, मैंने बोला था कि 5-10 मिनट में ही खतम हो जाएगा, ज्यादा कुछ है नहीं, क्योंकि first video में हमने almost cover कर लिया था, लेकिन वीडियो जादा लेंदी हो जाती है, इसकी वैसे मैंने उसे वहीं रोक दिया, और मैंने आपसे बोला भी था, कि जो next video आएगी हमारी इसी chapter पर, उसमें chapter complete भी हो जाएगा, और इस chapter में मैं आपको notes, इस chapter के notes, वो provide कर दूँँगा आप इसी video के description box में, तो देखो बच्चो description box आप सभी जानते होंगे, काफी time से आप YouTube चला रहा हैं तो, क्योंकि बच्चे आज कल बहुत ज़्यादा intellectual और बहुत ज़्यादा intelligent हो गया है, mobile के मामले में, smart phones, laptops, computers के मामले बहुत ज़्यादा तेज हो गया है, उन्हें सिखाने की ज़रूद नहीं है, वो almost अपने आप ह काम कर लेते हैं, सारे काम तो, आप भी मेरे साब से जान गए होंगे, जाला तर काफी time से आप भी चला रहे हैं, वीडियो भी बार बार आ रहे हैं, तो समझ गया होंगे, description box कहा आता है, जो वीडियो आती है, उसी के right corner पर एक arrow आता है, है ना, उस arrow को आप क्या कहते है, press कर और इसके notes, दोनों चीजा मैं आपको इस वीडियो के description box में add कर दोगा, इससे first वाली जो वीडियो थी हमारी, उसमें मैंने already link आपको दिया था, वो पूरा chapter था, उस chapter के end में assignment भी है, long questions भी है, short questions भी है, तो वो आपको self करने भी है, है ना, तो घर पर आप कर लेना, जितना हो सकता, उतना कर लेना, courses करना, तो अगर courses करने से हम चीज़ें सीखते हैं, अब ऐसा तो है नहीं, अगर आप सू रहे हैं, और कह दो कि मैं जग जाओं, तो लेकिन जब तक आप नहीं जगेंगे, तब तक कैसे, कैसे, आप उठना नहीं चाहेंगे, तो कैसे हो जाएगा, अगर आप सपना देखो, कि मैं आरो प्लेन उडालूँ, तो क्या उड़ो जाएगा, आप कहो, मैं क्या कितर टॉपर आ जाओं, तो तुम टॉपर आ जाओगे, करने से होगा, कैसे होगा, करने से होगा, वह आपको करना पड़ेगा, courses करनी पड़ेगी, तो assignment जो मैंने दिय या, उसको courses करना, मैं यह नहीं कहा रहा, करना ही करना है, courses करनी है, जितना हो सकता है, उतना कर लेना, और कोई problem, doubt वगएरा हो, वह में से पूछ लेना, comment मैं भी कर देना, जिदू बच्चे comment कर सकते हैं, वह comment कर देना, और नहीं है, तो कोई बात नहीं, जब हमारी classroom नहीं, तब मैं आपको अलग से बता दूँगा, okay students, तो description box हो, वो सारी चीज़ा, आपको इसमें वीडियो पहें भी मिल जाएगी, तो आप डाउनलोड कर लेना, okay, और वीडियो, ये कुछ खास तो वीडियो है नहीं, छोटी सी वीडियो है, chapter over होई गया, हमारा class 6th के बच लेना, जब भी आपको time मिले, या जब भी हमारे school reopen हो तब, okay, secondly, वीडियो ज़्यादा बड़ी तो हैने, छोटी सी है, like जरू कर देना, है ना, प्यारे बच्चों, जरूर लाइक कर देना, हमें appreciation मिलता, अच्छा लगता है, और share करना अपने दोस्तों के साथ, okay, मिलते हैं एक नए चप्टर के साथ, नई वीडियो मैं तब तक के लिए घर पे रहू, safe रहू, be healthy, okay, take care, bye-bye